आम जनता को बड़ी राहत अगर दी है तो वो केंद्र सरकार और भाजपा शासित राज्यों में जो हमारी सरकारें हैं उन्होंने दी है। इसी से एक बड़ा सवाल उठता है, जो हमारे नागरिक भाई बहन हैं, जो आज Punjab में हैं, Chhattisgarh में है, राजस्थान में है, पश्चिम बंगाल में है, Maharashtra में है या Delhi में भी है, वो पूछ रहे हैं कि अगर केंद्र सरकार जनता के साथ खड़ी है, अगर भाजपा शासित राज्यों में, चाहे उत्तर प्रदेश हो, चाहे वो असम का उदाहरण दिया हो, कर्नाटका है, तमाम ऐसे और राज्य हैं भाजपा के जहां पे VAT में कटौती आई है, तो ऐसा क्यों है कि निर्दयी Congress की जो सरकारें हैं, जो निठल्ली निकम्मी सरकारें हैं, वो लोग ऐसा ही एक साहसी कदम, ऐसा ही एक आम जनता से जुड़ा हुआ कदम, ये ठोस फैसला क्यों नहीं कर पा रही? क्या Congress पार्टी, ममता बनर्जी, अरविंद केजरीवाल, इनका मूल मंत्र यह है कि मीठा मीठा गपगप, कड़वा कड़वा थूथू? हर पल राजनीति करने वाले ये विपक्ष के नेता जो बार बार कहते थे महंगाई हो गई है, आम जनता के बारे में सोचो, कब सोचोगे? आज जो पहल आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने की है, जो भाजपा शासित राज्यों में मुख्यमंत्रियों ने की है, वो ये लोग क्यों नहीं कर पा रहे हैं? अशोक गहलोत जी, बहुत दुख के साथ आपका ट्वीट पढ़ा। अशोक गहलोत जी मुख्यमंत्री हैं, संवैधानिक पद पे हैं, और इनका दोहरा चरित्र और दोहरी राजनीति देखिए कैसे स्पष्ट हो जाती है। जब एक्साइज ड्यूटी घटाने का अहम निर्णय लिया गया, उसका स्वागत नहीं किया इन्होंने।
आम जनता के लिए VAT की जो ड्यूटी है उसको घटा देते, आम जनता को राहत मिलती राजस्थान में, ये नहीं किया, बल्कि इन्होंने लिखा, और मैं शब्दशः आपके समक्ष ये रख रहा हूं, केंद्र द्वारा एक्साइज ड्यूटी कम करने के साथ ही राज्यों को उसी अनुपात में VAT स्वतः ही कम हो जाता है। फिर भी हमारी मांग है कि महंगाई को कम करने के लिए केंद्र को और अधिक एक्साइज ड्यूटी कम करनी चाहिए। अब इससे दो बातें स्पष्ट होती हैं। पहली बात, जब एक्साइज ड्यूटी कम हुई तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी का कहना है कि स्वतः प्रदेश की सरकारों का जो भाग है वो भी कम हो जाता है। तो मुख्यमंत्री अशोक गहलोत जी ये भी बताइए कि जब इसके माध्यम से कर आ रहा था और हम कहते थे कि प्रदेश की सरकारों को बड़ा हिस्सा जा रहा है बिना भेदभाव के, तो तो आपने कभी नहीं स्वीकारा, तब तो आप चुप रहे, आपने राजनीति करी। और दूसरी बात, आज संविधान को पढ़िए, उसका अध्ययन करिए। अगर आप VAT का कर लगाते हैं, और जैसा मैंने आपके समक्ष रखा कि भाजपा ये मानती है कि अपनी जिम्मेदारी का निर्वहन करते हुए जहां हो, जहां संभव हो आम जनता को राहत भी देंगे, तो ये Congress पार्टी शासित राज्य क्यों नहीं करते हैं? और गजब की बात देखिए क्या है, ज्यादा पीछे नहीं जाऊंगा, एक नवंबर को राहुल गांधी जी ट्वीट करते हैं, जेब कतरों से सावधान, टैक्स एक्सटॉर्शन। राहुल गांधी जी, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि Congress पार्टी से बड़ा जेब कतरा पूरे देश में तो कोई नहीं है, और जेब कतरा तो Congress पार्टी बन ही गई है, लेकिन उसके साथ जो अपनी गिद्ध वाली राजनीति आपकी है वो आप क्यों करते हैं? लूट खसोट, भ्रष्टाचार, आम आदमी को प्रताड़ित करना, अब यही Congress का चरित्र है क्या? इस आशा से आज ये प्रेस वार्ता हो रही है जिस जज्बे से, जिस जोश से आप केंद्र की सरकार को घेरते थे, आज ये उम्मीद आम जनता आपसे कर रही है कि Congress शासित राज्यों में, पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी जी और अरविंद केजरीवाल जी भाजपा से सीख लेते हुए VAT में कटौती करेंगे और उदाहरण बनाएंगे कि जहां आम जनता की बात आएगी उनमें भी अभी संवेदनशीलता मरी नहीं है। और अगर ऐसा आपने नहीं किया तो यही कहा जाएगा कि Congress पार्टी पर्याय बन गई है जेब कतरों का। मैं एक उदाहरण आपके समक्ष रख दूं। आज राजस्थान में पेट्रोल पर बत्तीस रुपए उन्नीस पैसे VAT लग रहा है, बत्तीस रुपए उन्नीस पैसे। अशोक गहलोत जी, श्री गंगानगर में पेट्रोल की कीमत एक सौ इक्कीस रुपए और डीजल की कीमत एक सौ बारह रुपए है। इसकी जिम्मेदारी किसकी है अशोक गहलोत जी? सोनिया गांधी जी, कृपया करके हस्तक्षेप करिए और इस पे राजनीति नहीं होनी चाहिए। लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने यह दिखाया है किस तरह से किसान, भारतीय नागरिक, मजदूर, गरीब सबकी सेवा भी करेंगे और जहां अवसर मिलेगा आम जनता को राहत भी देंगे। अगर कर आएगा हमारे खाते में, कोष में, तो उसका एक एक रुपया देश के निर्माण के लिए समर्पित होगा, आम जनता के लिए समर्पित होगा। लेकिन राजस्थान में ऐसा प्रतीत नहीं हो रहा। मैं Maharashtra का भी जिक्र करना चाहूंगा। हम सब जानते हैं वहां एक महावसूली अघाड़ी है। ये कैसी वसूली है? उद्धव ठाकरे जी, पेट्रोल का दाम 110 रुपए, डीजल का दाम करीब सत्तासी रुपए, और ये VAT लग रहा है पेट्रोल पर Maharashtra में इकतीस रुपए उन्नीस पैसे। अब इसकी तुलना आप करिए भाजपा शासित राज्यों से, और मैं उदाहरण के तौर पे दो राज्य आपके समक्ष आंकड़े रख रहा हूं। उत्तर प्रदेश में इक्कीस रुपए छियासी पैसे, ये 3 नवंबर 2021 का आंकड़ा है, और उत्तराखंड में बीस रुपए छियालीस पैसे। कहां बीस रुपए छियालीस पैसे और कहां राजस्थान में बत्तीस रुपए उन्नीस पैसे और Maharashtra में इकतीस रुपए उन्नीस पैसे। यह अपने आप में दर्शाता है कि ये केंद्र सरकार की जिम्मेदारियां बड़ी होती हैं। उन जिम्मेदारियों को पूरा करते हुए भी केंद्र सरकार ने एक पहल करी, आम जनता ने उसका स्वागत किया, लेकिन विपक्ष की जो पार्टियां हैं, Congress, आम आदमी पार्टी, तृणमूल Congress, ये केवल और केवल ओछी हल्की घटिया राजनीति करती रही, विरोध करती रही, अपनी निद्रा से जागी नहीं, आम जनता की इन्होंने सुध नहीं ली।